हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल careertechfunda में। मैं खुशबू और आज की इस वीडियो में हम लेकर आए हैं Cosmetology Trade के लिए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर सीरीज चल रही थी उसी के अंतर्गत ये आज की हमारी छठी क्लास है। इससे पहले की पांच क्लासेस हो चुकी हैं जिसे आप playlist में जाकर चेक कर सकते हैं। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी ही वीडियोस और क्लासेस पाने के लिए और CITS से जुड़ी हर अपडेट पाने के लिए। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, कंडीशनर क्या करता है? कंडीशनर क्या करता है? तो कंडीशनर आपके बालों को सुलझाता है, सॉफ्ट बनाता है, चमक लाता है और क्या उसको हाइड्रेट करता है, ठीक है, उसमें शाइन प्रॉपर लाता है। ये सारी चीजें काम करता है कंडीशनर। और ये क्या है? ये एक हेयर केयर प्रोडक्ट है, ठीक है। कंडीशनर क्या है? हेयर केयर प्रोडक्ट है। और इसमें अगर केमिकल कंपोजिशन की बात करें कि कंडीशनर में केमिकल कंपोजिशन क्या-क्या होते हैं, तो प्रोटीन होता है आपका, हाइड्रो, हाइड्रेटेड प्रोटीन होता है, ठीक है, मिनरल ऑयल होता है, प्लांट ऑयल होता है, ठीक है, और ईस्टर होता है, फैटी एसिड्स होता है और सिलिकॉन्स होता है। ये इसका केमिकल कंपोजिशन है कंडीशनर का। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? ब्लो ड्राइंग क्या करता है? ठीक है, ब्लो ड्राइंग क्या करता है? तो ब्लो ड्राइंग बालों को सुखाने का कार्य करता है। बालों को सुखाने का कार्य कौन करता है? ब्लो ड्राइंग करता है। ब्लो ड्राइंग से आपके बाल जल्दी सूख जाते हैं। जैसे ठंडियों के दिनों में क्या होता है, आपके बाल जल्दी नहीं सूखते हैं, ठीक है, तो उस समय आप ब्लो ड्राइंग का यूज करके अपने बालों को तुरंत सुखा सकते हैं अगर आपको तुरंत जो है कहीं बाहर जाना है। और इसके साथ आप ब्लो ड्राइंग से हेयर स्टाइल भी कर सकते हैं। दो तीन, जैसे आपको दो तीन घंटे के लिए कोई हेयर स्टाइल करनी है तो ब्लो ड्रायर की मदद से आप इसको बालों को हेयर स्टाइल भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बालों को तुरंत क्विकली क्या करता है, सुखा देता है। लेकिन ब्लो ड्रायर आपको डेली बालों में नहीं करना चाहिए। ब्लो ड्रायर डेली बालों में करने से क्या होता है, आपके बाल डैमेज हो सकते हैं, क्योंकि उसमें एक टेम्परेचर फिक्स किया जाता है ना। टेम्परेचर अगर जो उसका स्टैंडर्ड टेम्परेचर है, जो एक्सपर्ट वो किए हुए हैं, रिकमेंड किए हैं कि इससे ज़्यादा जो है आपका टेम्परेचर ब्लो ड्रायर का नहीं होना चाहिए, वो 131 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। इससे अधिक टेम्परेचर ब्लो ड्रायर का नहीं रखना चाहिए, नहीं तो क्या होंगे, आपके बाल जल सकते हैं, डैमेज हो सकते हैं और क्या हो सकते हैं, साथ ही साथ बालों में दो मुँहे की समस्या भी उत्पन्न हो सकती है, ठीक है। तो ये हो गया आपका ब्लो ड्रायर से क्या होता है, बालों को सुखाने का कार्य करते हैं और बालों में स्टाइल बनाने के लिए भी ब्लो ड्रायर का यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ब्लो ड्राइंग में कौन से दो टूल्स का प्रयोग होता है? ब्लो ड्राइंग में कौन से दो टूल का यूज होता है?
हेयर ड्रायर और राउंड ब्रश का यूज करते हैं। राउंड ब्रश का यूज क्यों करते हैं? हेयर स्टाइल बनाने के लिए राउंड ब्रश का यूज करते हैं हेयर ड्रायर के साथ। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हेयर कटिंग के समय बाल कैसे होने चाहिए? हेयर कटिंग के बाल समय बाल कैसे होने चाहिए? अगर आप जाते हैं तो कॉस्मेटोलॉजिस्ट क्या सजेस्ट करते हैं, अगर आप ऑयल लगा के बाल में जाएंगे तो वो आपके बाल कट करने से मना कर देंगे। यानी आपके बाल साफ होने चाहिए, धुले हुए होने चाहिए, उसमें ऑयलिंग नहीं हुई होनी चाहिए, है ना। तो अब जाके वो क्या करते हैं, आपके हेयर कट करेंगे। बाल आपके साफ होने चाहिए और उसमें तुरंत आप धुलकर धुलकर तब बालों को कटवाने जाना चाहिए, उसमें चोटी नहीं हुई होनी चाहिए, यानी बालों में ऐंठन नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर साफ बाल होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ड्रायर को एक ही जगह काफी देर चलाने पर क्या होगा? ड्रायर को अगर एक ही जगह पर आप बार बार उसको चला रहे हैं, एक ही जगह पर काफी देर से रखकर बालों को सुखा रहे हैं, तो क्या होगा, आपके बाल जल सकते हैं, क्योंकि इसमें क्या होती है, गर्म हवा निकलती है और गर्म हवा अगर एक ही जगह पड़ती रहेगी कंटिन्यूअसली तो वो आपके बालों को जला सकती है। तो यहाँ से ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एलिवेशन मुख्य रूप से कितने प्रकार के होते हैं? ठीक है, एलिवेशन क्या है? एलिवेशन एक कटिंग, हेयर कटिंग क्या है, प्रोसेस है। ठीक है, हेयर कटिंग के समय एलिवेशन का ध्यान रखना रखा जाता है। और एलिवेशन कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के एलिवेशन होते हैं। तीन प्रकार के एलिवेशन कौन कौन से? तो फर्स्ट आपका होता है जीरो डिग्री एलिवेशन। ठीक है, जीरो डिग्री एलिवेशन, इसमें क्या होता है, आपके बाल नीचे की तरफ, जो फर्श की तरफ ये आपके बाल होते हैं, ये क्या होते हैं, फर्श की तरफ होते हैं, नीचे की तरफ होते करके कट किए जाते हैं। तो इसको क्या कहते हैं, जीरो डिग्री एलिवेशन। और जीरो डिग्री एलिवेशन में क्या होता है, ये आपके बाल ग्रेविटी के कारण बाल ऐसे उड़े, हवा में तो उड़े नहीं होते हैं, नीचे होते हैं। किस लिए होते हैं, ग्रेविटी के कारण होते हैं। तो ये जीरो डिग्री एलिवेशन पे करके आपके बालों को कट किया जाता है नीचे की तरफ, फर्श की तरफ। फिर दूसरा है आपका 90 डिग्री एलिवेशन। ठीक है, 90 डिग्री एलिवेशन में क्या होता है, आपके बालों को साइड में करके कट किया जाता है। ठीक है, बालों को ऐसे साइड में करके कट किया जाता है, तो ये किसमें, 90 डिग्री एलिवेशन में आता है। थर्ड एलिवेशन क्या होता है, 180 डिग्री एलिवेशन। ठीक है, 180 डिग्री एलिवेशन, इसमें क्या करते हैं, आपके बालों को आसमान की तरफ करके, ठीक है, छत की तरफ करके बालों को कट किया जाता है, मतलब ऐसे सीधे उठाकर बालों को कट किया जाता है, तो ये 180 डिग्री एलिवेशन कहलाता है। ठीक है, तो ये तीन टाइप के एलिवेशन आपके हो गए। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
शीर्ष का तात्पर्य किस आ, सर के किस भाग से है, हेड के किस भाग से जो है शीर्ष का तात्पर्य है, तो ये टॉप से है, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बालों का निर्माण किससे होता है? बालों का निर्माण, ये पहले की क्लासेस में आपके क्वेश्चन आ चुके हैं कि बालों का निर्माण किससे होता है, तो केरोटीन से होता है, ठीक है। केरोटीन क्या होता है? एक तरह का प्रोटीन होता है जो हमारे बालों को संरचना देता है, ठीक है, बालों को संरचना देता है और क्या करता है, बालों में बालों, बालों के बाहरी लेयर का निर्माण करता है, बाहरी परत का निर्माण करता है। और केरोटीन और कहाँ कहाँ पाया जाता है, तो हमारे बालों में पाया जाता है, त्वचा में पाया जाता है, सर में पाया जाता है और पंजों में प्राकृतिक रूप से यानी नेचुरल रूप से जो है ये पाया जाता है। और क्या होता है कि ये जब आपके बाल पूरी तरह से डैमेज हो जाते हैं तो ये जो है कैरोटीन ट्रीटमेंट भी होता है। कैरोटीन ट्रीटमेंट लेकिन क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है, बहुत महंगा होता है, तो हर कोई इस ट्रीटमेंट को अफोर्ड नहीं कर सकता है। तो ये क्या है, एक तरह का प्रोटीन होता है जो हमारे बालों और त्वचा को क्या एक बाहरी लेयर प्रदान करता है जो हमारे बालों को डैमेज होने से प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बालों के विकास चक्र का कौन सा फेज ग्रोइंग फेज के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो बालों के विकास के कितने फेज होते हैं? बालों के विकास के जनरली तीन फेज होते हैं, लेकिन कभी-कभी ऑप्शन में आपके चार भी दे देता है, ठीक है। तो हम इन चारों ऑप्शंस को देखेंगे क्या है। अगर आपके क्वेश्चन में एग्जाम में पूछा गया है और उसमें ऑप्शन में चार ऑप्शन दिया गया है तो आप चार पे टिक करेंगे, नहीं तो तीन पर ही टिक करेंगे, तीन होते हैं। तो हम यहाँ पर चारों देख लेते हैं। फर्स्ट फेज क्या होता है, ये होता है एनेजन फेज, ठीक है। ये क्या होता है, एनेजन फेज होता है और इसे क्या कहते हैं, इसे ग्रोइंग फेज भी कहते हैं, ठीक है। एनेजन फेज को ही क्या कहते हैं, ग्रोइंग फेज कहते हैं, ठीक है। एनेजन फेज को ही ग्रोइंग फेज कहते हैं। और एनेजन फेज की अगर अवधि की बात करें कि एनेजन फेज की अवधि कितनी होती है, तो ये दो से पांच साल की अवधि होती है, ठीक है। दो से पांच साल की अवधि होती है। इसमें आपके बाल ग्रो करते हैं, ग्रो करते हैं और फिर उसके बाद इस एनेजन फेज के बाद कौन सा फेज आता है, एनेजन फेज के बाद आपका कैटेजन फेज आता है, ठीक है। कैटेजन फेज होता है। और ये आपका कौन सा फेज कहलाता है, ये आपका जनरली क्या कहलाता है, ये आ, कहलाता है आपका ट्रांजिशन फेज यानी बदलाव फेज, ट्रांजिशन फेज कहलाता है, ठीक है।
क्वेश्चन में आ सकता है कि ट्रांजिशन फ़ेज़ किसे कहते हैं, तो ये कैटेजन फ़ेज़ को कहते हैं। अब थर्ड फ़ेज़ क्या होता है, और ट्रांजिशन फ़ेज़ की बात करें तो ये टेन डेज़ का, टेन डेज़ की अवधि होती है, ठीक है, टेन डेज़ की अवधि होती है, इसमें आपके बालों में चेंजेस आते हैं। अब थर्ड फ़ेज़ आपका टेलोजन फ़ेज़ कहलाता है, टेलोजन फ़ेज़ कहलाता है और इसे रेस्टिंग फ़ेज़ के नाम से भी जानते हैं। इसे किसके नाम से जानते हैं? इसको रेस्टिंग फ़ेज़ भी कहते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है आपका एनाजन फ़ेज़ यानी आपका जब बाल ग्रो कर जाते हैं प्रॉपरली, और फिर टेलोजन कैटेजन फ़ेज़ आता है जिसमें आपके बाल क्या हो जाते हैं, आ, उसमें ट्रांजिशन आ जाता है, बदलाव आ जाता है। देन उसके बाद ये टेलोजन फ़ेज़ आता है और टेलोजन फ़ेज़ में आपके बाल क्या हो जाते हैं, अपने आप टूट झड़ जाते हैं और उसकी जगह पर नए बाल आ जाते हैं। और जब नए बाल आते हैं उसी फ़ेज़ को क्या कहते हैं, एक्सोजन फ़ेज़ बोलते हैं, ठीक है, एक्सोजन फ़ेज़ बोलते हैं इसको। और इसमें क्या होता है, न्यू हेयर ग्रो, ठीक है, नए बाल आपके आते हैं, न्यू हेयर फ़ेज़, ठीक है। तो ये एक्स ये एक्सोजन फ़ेज़ आपका हुआ। Anagen phase, catagen phase, telogen phase और एक्सोजन फ़ेज़, ये चार फ़ेज़ होते हैं विकास चक्र के बालों के। तो यहाँ पर पूछा है क्वेश्चन में कि ग्रोइंग फ़ेज़ के नाम से जाना जाता है, तो ग्रोइंग फ़ेज़ किसको जाना जाता है, एनाजन को। तो यहाँ से ऑप्शन नंबर आपका ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बालों के विकास चक्र का कौन सा फ़ेज़ रेस्टिंग फ़ेज़ के नाम से जाना जाता है? अभी मैंने बताया रेस्टिंग फ़ेज़ के नाम से किसको जानते हैं, जब बाल ग्रो कर जाते हैं प्रॉपर, उसमें चेंजेस आ जाते हैं, ट्रांजिशन फ़ेज़ क्रॉस कर लेता है, देन उसके बाद क्या आता है आपका, ये रेस्टिंग फ़ेज़ आता है और रेस्टिंग फ़ेज़ को टेलोजन कहते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बालों का रंग किस पर निर्भर करता है? बालों का रंग किस पर निर्भर करता है? तो मेलानिन नामक एक पदार्थ होता है जो नेचुरली हमारे बालों में और स्किन में उपस्थित होता है और ये क्या करता है, ये जो है कलर इस पे डिपेंड करता है, हमारे स्किन और बालों का कलर जो है इस पे डिपेंड करता है, इस पे निर्भर करता है। मेलानिन से नामक जो पदार्थ होता है, इससे जब सूर्य की किरणें इस पर पड़ती हैं तो क्या होता है, ये अपना कलर चेंज कर देता है, ठीक है। तो मेलानिन नामक पदार्थ जो है ये बालों के रंग पर निर्भर करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बालों के विकास के कितने चरण होते हैं? जैसा कि अभी मैंने बताया, अब इसमें अब बालों के विकास के तो चार चरण होते हैं, लेकिन इसमें ऑप्शन में नहीं दे रखा है। तो मेनली अगर हम बात करें मुख्यतः कितने प्रकार के होते हैं, तो बालों के तीन प्रकार के ही विकास चक्र के फेज होते हैं, तीन प्रकार का एनाजन और कैटेजन और टेलोजन, ठीक है। तो यहाँ पर चार नहीं दे रखा है ऑप्शन में, तो हम तीन पर टिक कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किन बालों में पोरोसिटी की क्षमता अधिक होती है? किन बालों में पोरोसिटी की क्षमता अधिक होती है? तो जो रूखे बाल होते हैं, ठीक है, जो ड्राई हेयर होते हैं और जिनमें शाइनिंग नहीं होती, उनमें पोरोसिटी की क्षमता अधिक होती है। यहाँ से ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। घनत्व की किस माप के द्वारा नापा जाता है, यानी घनत्व की जो यूनिट है वो क्या है? तो वो वन स्क्वायर इंच होती है। आपके बालों की डेंसिटी किसमें, वन स्क्वायर इंच में मेजर की जाती है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिन में कितने बालों का झड़ना सामान्य माना जाता है? बाल कंघी करते टाइम झड़ते ही हैं, तो दिन भर में अगर कितने बाल गिर जाएं तो वो सामान्य है, अगर उससे ज्यादा बाल गिरेंगे यानी 50 से जो 100 बाल गिर रहे हैं अगर डेली आपके दिन में, तो वो समस्या क्या है आपकी सामान्य है, वो समस्या में नहीं गिनी जाएगी। लेकिन इससे ज्यादा अगर बाल गुच्छे गुच्छे में गिर रहे हैं तो वो क्या हो, तब समस्या वाली बात है, तब आपको डॉक्टर से के पास जाने की जरूरत है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, 50 से 100 बाल बालों का दिन में गिरना सामान्य माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हेयर के लिए सबसे अच्छा विटामिन क्या है? बालों के लिए सबसे अच्छा विटामिन क्या है? विटामिन बी जो है, ठीक है, विटामिन बी क्या है, बालों के लिए सबसे अच्छा माना जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हेयर फॉल को किस क्या कहते हैं? ठीक है, हेयर फॉल को क्या कहते हैं साइंटिफिकली? तो इसे एलोपीसिया कहते हैं, ठीक है, एलोपीसिया कहते हैं। और एलोपीसिया क्या होता है? एलोपीसिया में जो आपके सर के बाल पूरी तरह से क्या हो जाते हैं, गंजे हो जाते हैं, एक साथ पूरे बाल झड़ जाते हैं और सर आपका क्या हो जाता है, एकदम चिकना हो जाता है। तो उस समस्या को क्या कहते हैं, एलोपीसिया कहते हैं, ठीक है। और ऐसा क्यों होता है? तो तनाव की वजह से ऐसा होता है, ठीक है, तनाव की वजह से एलोपीसिया की समस्या आपकी हो सकती है। तो ऑप्शन नंबर आपका बी यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। डैंड्रफ कितने प्रकार की होती है? ठीक है, डैंड्रफ कितने प्रकार के होते हैं? तो डैंड्रफ आपके मेनली दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? तो ये एक आपका जनरली होता है ड्राई स्किन डैंड्रफ, ठीक है, ड्राई स्किन डैंड्रफ, ठीक है, ये जनरली मैक्सिमम लोगों में ड्राई स्किन डैंड्रफ ही होता है। और दूसरा क्या होता है, oil skin dandruff, oil dandruff, ठीक है, ऑयल डैंड्रफ। अब ड्राई स्किन डैंड्रफ क्या होता है कि ये इसमें क्या होता है, आपके जो सर की स्कैल्प है वो ड्राई होती है, जिसकी वजह से वो जो स्किन होती है वो ड्राई होकर क्या जो है निकलने लगती है, तो वो ड्राई स्किन डैंड्रफ में होती है। और ड्राई स्किन डैंड्रफ मैक्सिमम ठंडी के दिनों में ज़्यादा होती है। जब आप गर्म पानी से नहाते हैं तो उससे क्या होती है, आपकी स्किन जो है, सर की स्कैल्प जो है वो और ड्राई हो जाती है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम होती है। और सेकंड क्या है, ऑयल डैंड्रफ। तो ये <clears throat> जो सीबम युक्त पदार्थ होता है वो और ज़्यादा मात्रा में निकलता है और उस पर धूल मिट्टी जमती है, तो वो क्या करती है, हमारे सर के स्कैल्प पे पपड़ी नुमा जम जाता है और फिर वो एक साथ निकलने लगता है, तो वो क्या कहलाता है, ऑयल डैंड्रफ कहलाता है। तो यहाँ पर दो टाइप के डैंड्रफ आपके होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बाल जू का तकनीकी नाम क्या है? बाल जो जो बालों में जुएं होती हैं उसका तकनीकी नाम क्या है, Technical नेम क्या है? तो पेडिक्यूलोसिस जो है ये जो जुए की Technical नेम है, तकनीकी नाम है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ऑयली डैंड्रफ का तकनीकी नाम क्या है? <clears throat> जो आपका ऑयली डैंड्रफ होता है उसका Technical नेम क्या होता है? तो ये सीबम युक्त त्वचा, यानी सीबम जो आपके सर के स्कैल्प से सीबम की अधिक मात्रा निकल रही है तो वहां पर क्या होता है, ये ऑयली डैंड्रफ हो जाता है। तो यानी सीबम युक्त त्वचा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यौगिक सूक्ष्म व्यायाम में कुल कितने व्यायाम होते हैं? यौगिक सूक्ष्म व्यायाम में कुल कितने व्यायाम होते हैं? 48 व्यायाम होते हैं। ठीक है, इसकी डिटेल जब आपको हम डिटेल में क्लासेस लेंगे तब यहाँ पर हम डिटेल में पढ़ाएंगे इसको। तो अभी अभी के लिए बस इतना जानिए कि 48 यौगिक सूक्ष्म व्यायाम होते हैं। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, सूक्ष्म व्यायाम में ग्रीवा शक्ति विकासक कितनी है? तो ग्रीवा शक्ति विकासक कितनी होती है? सूक्ष्म व्यायाम में तीन होती है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हकलाने की समस्या को ठीक करने के लिए कौन सा सूक्ष्म व्यायाम करेंगे? हकलाने की जो समस्या होती है गले में, वो ठीक करने के लिए कौन सा व्यायाम करेंगे? ग्रीवा शक्ति विकासक जो आपकी व्यायाम होता है उसको करने से आपकी हकलाने की समस्या दूर हो जाएगी। और ग्रीवा शक्ति जो विकासक होता है, ये व्यायाम कैसे बहुत सिंपल होता है। इसको आप किसी भी पोजीशन में खड़े होकर करना चाहते हैं तो खड़े होकर कर सकते हैं, बैठकर या आप फर्श पर आसन लगाकर बैठकर भी इस व्यायाम को कर सकते हैं। इसमें सिंपली क्या होता है, आपके जो गर्दन है उसको सीधी रख के आप सामने की ओर देखेंगे और धीरे से अपने गर्दन को जितना साइड में मोड़ सकेंगे उतना मोड़ेंगे और पीछे देखने का प्रयास करेंगे बिना अपने शरीर को बेंड किए, ठीक है। देन सर को फिर सामने ले आएंगे और फिर यही प्रक्रिया हम जो है राइट साइड करेंगे, राइट टू लेफ्ट, ठीक है। फिर से सीधे आएंगे और ये प्रोसेस करते रहेंगे। इससे क्या होगी, आपके हकलाने की समस्या भी दूर होगी और क्या होगी, आपकी गर्दन जो है पतली पतली हो जाएगी और सुंदर और आकर्षक दिखने लगेगी इस व्यायाम के थ्रू। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एकाग्रता की शक्ति को बेहतर बनाने में कौन सा सूक्ष्म व्यायाम मदद करता है? तो यहाँ पर प्रार्थना है, प्रार्थना की जगह पर आपका क्या होना चाहिए, प्रार्थना की जगह पर यहाँ पर मेडिटेशन होना चाहिए, ठीक है, मेडिटेशन, ठीक है। शक्ति, एकाग्रता की शक्ति को बढ़ाने के लिए मेडिटेशन करना चाहिए। मेडिटेशन से आपकी एकाग्रता की शक्ति में वृद्धि होगी, ठीक है। तो यहाँ से ऑप्शन नंबर आपका ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, योग शब्द किस भाषा से लिया गया है? तो योग शब्द आपको पता होगा, संस्कृत भाषा से योग शब्द लिया गया है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एकाग्रता की शक्ति, ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है योग शब्द से, ये भी क्वेश्चन रिपीट है। छोटे कद वाली महिलाओं को किस डिजाइन के कपड़े पहनने चाहिए? जो छोट, जिनका कद छोटा है उनको किस टाइप के कपड़े पहनने चाहिए कि उन वो बहुत ज्यादा छोटी ना दिखे, नाटी ना दिखे। तो खड़ी लाइन के जो कपड़े होते हैं, ठीक है, उनको वो वियर करना चाहिए। उससे क्या उनकी हाइट थोड़ी सी ज्यादा दिखेगी जितनी उनकी नॉर्मल है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और आज का हमारा ये आखिरी सवाल है, बालों को सुखाने के लिए किस उपकरण की आवश्यकता होती है? जैसा कि मैंने फर्स्ट क्वेश्चन में ही बताया कि बालों को जल्दी सुखाने के लिए किस उपकरण का, किस इक्विपमेंट का यूज करते हैं, तो हेयर जो है हेयर ड्रायर जो होता है उसका यूज करते हैं बालों को सुखाने के लिए। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही हो जाएगा। तो आई होप आपको ये क्लासेस अच्छी लगी होंगी, ये सेशन आपको अच्छा लग रहा होगा। अगर लग रहा है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई क्लास के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।